डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए। ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो कन्या यानी कि वर्गो के लिए एक महत्वपूर्ण वीडियो है, क्योंकि इस वीडियो में मैं साल 2023 की 26 सकारात्मक भविष्यवाणियों के बारे में बात करूंगा। सकारात्मक शब्द मैंने इसलिए यूज़ किया है क्योंकि मैं चाहता हूं जब हम नव वर्ष की तरफ अग्रसर हो रहे हैं तो नव वर्ष का स्वागत आप सकारात्मकता के साथ करें। जब पूरे साल का राशिफल बनेगा तो उसमें पॉजिटिव नेगेटिव दोनों बताऊंगा, लेकिन इस वीडियो के बनाने का औचित्य ये है कि उत्साह और सकारात्मकता आपके जीवन में भरे और आप नव वर्ष का वेट करें खुली बाहों के साथ। लग्न और राशि दोनों से ही ऑब्जर्व कर सकते हैं, क्योंकि सामान्य विश्लेषण होता है, लग्न और राशि से अलग-अलग नहीं दिया जाता। मेरे हिसाब से हमेशा लग्न से देखेंगे तो बेटर रिजल्ट मिलेगा। अगर लग्न नहीं पता उस केस में आप राशि से भी ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो शुरुआत करते हैं इस राशिफल का। सबसे पहले शनि महाराज को ही देखेंगे। ये जो राशिफल है ये चार ग्रहों पर आधारित है, शनि, बृहस्पति, राहु और केतु। इन चारों ग्रहों के ही इर्द गिर्द ज़्यादातर इवेंट्स होते हैं, तो इन पर ही आधारित ये 26 भविष्यवाणियाँ होंगी। तो शुरुआत करते हैं इस राशिफल का और शुरुआत हम करेंगे शनि महाराज के साथ, क्योंकि सबसे पहला राशि परिवर्तन उन्हीं का है। 17 जनवरी 2023 को कुंभ में प्रवेश कर जाएंगे और आपके लग्न से या राशि से छठे स्थान में आ जाएंगे। छठे स्थान में छठे स्थान के स्वामी 6, 8, 12 के स्वामी जब भी इन भावों में होते हैं विपरीत राजयोग बनता है। विपरीत राजयोग आज के समय का राजयोग उत्तम राजयोग है। कई बार राजयोग बनता है कुंडली में, उससे भी अच्छा प्रभाव विपरीत राजयोग दे जाता है। और क्योंकि एक क्रूर ग्रह है शनि महाराज, उनके द्वारा जब विपरीत राजयोग बनता है तो और अच्छा होता है। कई कार्यों में सफलता आपको प्राप्त होगी, कई ऐसे कार्यों में सफलता प्राप्त होगी जहाँ पे आपको खुद नहीं लग रहा था कि हाँ यहाँ पे आप आगे बढ़ जाएंगे। दूसरी भविष्यवाणी, कॉम्पिटिटिव स्पिरिट रहेगी आपके अंदर, आगे बढ़ने की एक तत्परता रहेगी, आगे बढ़ने के लिए बहुत प्रयास करेंगे और उन अधिकतम प्रयासों में आपको सफलता प्राप्त होगी। तीसरी भविष्यवाणी, ये रुकावटों का स्थान है, तो जब यहाँ पे शनि महाराज बैठेंगे तो रुकावटें भी आपकी दूर करेंगे। चौथी भविष्यवाणी, ये लीगल ट्रबल्स का स्थान है, तो कोई ना कोई लीगल केस यदि चल रहा था, कुछ प्रॉब्लम्स चल रही थी, कोई लीगल मैटर था, उसमें भी आपको कुछ ना कुछ अच्छा देखने को मिलेगा। पांचवी भविष्यवाणी, आपका रुका पैसा वापस आ सकता है। कहीं पे पैसा अटक गया था, कोई नहीं दे रहा था, हमेशा बोलता था कि भाई कल दे देंगे, परसों दे देंगे, तो इस साल में वो पैसा आप बहुत हद तक रिकवर कर सकते हैं। छठी भविष्यवाणी, तीसरी दृष्टि आठवें स्थान पर रहेगी, क्योंकि पंचम भाव के स्वामी भी हैं शनि महाराज, तो जो रिसर्च करना चाहते थे वो भले ही स्टूडेंट्स हों या कई लोग रिसर्च ओरिएंटेड उनका माइंड होता भी है, तो उनके लिए भी समय बहुत अच्छा है। आप रिसर्च कर सकते हैं, कुछ ना कुछ नया जान सकते हैं। सातवीं भविष्यवाणी, दोबारा पंचम भाव के भी स्वामी हैं शनि महाराज, तो शेयर मार्केट से भी आपको अचानक से लाभ हो सकता है। आठवीं भविष्यवाणी, जो सातवीं दृष्टि है वो बारहवें स्थान पे है, यानी कि विदेश यात्रा के योग बनेंगे, स्पेशली जो स्टूडेंट्स के हैं, क्योंकि शनि महाराज पंचम भाव के भी स्वामी हैं। नवी भविष्यवाणी, दसवीं दृष्टि तीसरे स्थान पर, साहस बढ़ेगा और वो गुस्से की तरफ नहीं जाएगा, वो कॉन्फिडेंस रहेगा, वो साहस रहेगा जो आपको जीवन में आगे ही लेके जाएगा। दसवीं भविष्यवाणी, अपने स्किल को डेवलप करेंगे, आप कोई ना कोई नया स्किल सीख पाएंगे जो आपको जीवन में प्रोग्रेस देगा। चलते हैं बृहस्पति महाराज की तरफ। 22 अक्टूबर 2023 को राशि परिवर्तन करेंगे और आपके आठवें स्थान में आ जाएंगे मेष राशि में। तो ग्यारहवीं भविष्यवाणी, क्योंकि आठवां स्थान है और बृहस्पति ज्ञान के कारक हैं, तो ऐसा ज्ञान अर्जित करेंगे जो नॉर्मल से हटके होगा। वो मंत्र साधना हो, तंत्र साधना हो, या कुछ भी ऐसा जो एक गूढ़ विद्या होती है। बारहवीं भविष्यवाणी, सप्तम भाव के स्वामी हैं, अष्टम में जा रहे हैं। जो लोग बिजनेस करते हैं अचानक से लाभ हो सकता है। तेरहवीं भविष्यवाणी, चौथे भाव के भी स्वामी हैं, आठवें में जा रहे हैं, यानी कि प्रॉपर्टी आपकी कोई थी उसके रेट बढ़ सकते हैं और वो आपको लाभ दे सकती है। कोई एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी थी वहां से भी लाभ हो सकता है। चौदहवीं भविष्यवाणी, पंचम दृष्टि शनि महाराज की रहेगी बारहवें स्थान पर। आप कनेक्शन देखिए, बारहवीं पे दृष्टि है, स्वामी है सातवें के, दोनों कहीं ना कहीं फॉरेन ट्रेवल दिखाता है, और स्वामी है चौथे भाव के। जो लोग देश से बाहर सेटल होना चाहते थे, परमानेंट रेजिडेंस चाहते थे, उनके लिए ये साल बहुत महत्वपूर्ण रहेगा। पंद्रहवीं भविष्यवाणी, बाहर से संबंधित कोई बिजनेस करते हैं बहुत लाभ होगा। सोलहवीं भविष्यवाणी, सातवीं दृष्टि धन स्थान पर, यानी कि अकस्मात लाभ, कई बार आपको इस साल अचानक से लाभ प्राप्ति होगी। सत्रहवीं भविष्यवाणी, कुटुंब को लाभ, कुटुंब में लाभ, ये कुटुंब स्थान है तो आपके पूरे कुटुंब में लोगों के पास धन आएगा, ऐश्वर्य आएगा, पैसा आएगा। उन अठारहवीं भविष्यवाणी, जो नवी दृष्टि रहेगी बृहस्पति जी की, वो रहेगी चौथे भाव पर, अपना ही उनका स्थान है। नई प्रॉपर्टी खरीदना चाहते थे, अच्छा है। उन्नीसवीं भविष्यवाणी, दोबारा नाइन्थ जो उनकी एस्पेक्ट है, नवी दृष्टि है, वो चौथे भाव पे ही रहेगी। वाहन खरीदना चाहते थे अपनी मनमर्जी का, वो भी प्राप्त होगा। बीसवीं भविष्यवाणी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि चौथे भाव में है, इमोशंस का स्थान है।
यहाँ पर आपको अपने और परायों में फ़र्क पता चलेगा, आपको समझ आ जाएगा कि आपके प्रति इमोशंस किसके सच्चे हैं, एक संबंधों में क्लैरिटी आ जाएगी। राहु महाराज पे चलते हैं। 30 अक्टूबर को वो राशि परिवर्तन करेंगे और आपके लग्न से सप्तम में आकर बैठ जाएंगे, यानी कि मेष में। तो 21वीं भविष्यवाणी, अचानक से शादी के योग बनेंगे। राहु अचानक से शादी करवाते हैं तो शादी के योग बनेंगे। 22वीं भविष्यवाणी, पॉपुलैरिटी बढ़ सकती है आपकी, सोशल मीडिया पे रातों रात फेमस हो सकते हैं। 23वीं भविष्यवाणी, अगर आप अपने बिजनेस को बाहर के देशों में एक्सपेंड करना चाहते थे, बहुत अच्छा साल रहेगा। केतु महाराज पे चलते हैं। केतु महाराज आपके लग्न में आके स्थापित हो जाएंगे, तो उनके लिए 24वीं भविष्यवाणी, ये भी उसी दिन होगा जिस दिन राहु का राशि परिवर्तन होगा, दोनों साथ में ही चलते हैं। तो 24वीं भविष्यवाणी, ज्ञानवर्धन। केतु ज्ञान के कारक हैं। ठीक है, उनके कई ऐसे एस्पेक्ट हैं जो व्यक्ति को तंग करते हैं, लेकिन कुछ सिखा के जाते हैं बुरी तरह से, थोड़ा नेगेटिवली इम्पैक्ट करके, लेकिन ज्ञान दे के जाते हैं। 25वीं भविष्यवाणी, मोक्ष की तरफ बढ़ेंगे। अब मोक्ष की तरफ बढ़ते हुए एक बैलेंस आपके जीवन में आएगा, आप पर्सनल लाइफ और स्पिरिचुअल लाइफ को बहुत अच्छी तरह से मैनेज कर पाएंगे। और 26वीं भविष्यवाणी, ये साल अक्टूबर के बाद का साधना के लिए बहुत अच्छा है। कुछ भी साधना करेंगे उसके अच्छे रिजल्ट आपको प्राप्त होंगे। तो ये था कन्या यानी कि वर्गों के लिए मेरा एक विश्लेषण। आशा करता हूँ ये जो वीडियो को बनाने के औचित्य है वो सफल होगा, आपके लिए कुछ ना कुछ सकारात्मकता का अनुभव ये वीडियो करवाएगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।